कि आपके मोबाइल फ़ोन में भी कॉल करने पर यह एरर आ रहा है can not place a call as there is an unanswered incoming call, answer or reject the incoming call prior to placing a new call cancel करके एरर आ रहा है। तो ऐसे में आप अपने मोबाइल फ़ोन से किसी को भी कॉल नहीं कर पा रहे। जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन से किसी को कॉल लगा रहे हैं तो आपको बार बार ये एरर देखने को मिल रहा है। तो अगर आपको भी ये एरर आ रहा है तो चाहे आपके पास कोई सा मोबाइल फ़ोन क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix, Motorola, कोई सा फ़ोन क्यों ना हो, तो अगर आपके मोबाइल फ़ोन में भी ये एरर आ रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ कहता हूं 101% लाइव प्रूफ के साथ आज की इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन को ऊपर से नीचे की तरफ पुश करना है। तो जैसे ही आप पुश करेंगे तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन में एयरप्लेन मोड को ऑन कर देना है। तो जैसे ही ऑन करेंगे कितने टाइम के लिए, आपको पांच सेकंड के लिए ऑन करना होगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो जैसे ही आप पाँच सेकंड करेंगे फिर आपको वापस से ऑफ कर देना है। तो जैसे ही ऑफ करेंगे तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी सेटिंग कुछ इस तरीके से ओपन होकर आ जाएगी। तो यहाँ पर मुझे पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन मुझे देखने को मिल रहा है ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। हो सकता है आपको नीचे चल के यहाँ पर कहीं पर दिखा रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन दिख रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशन को निकाल के लाना है। तो जैसे आप भी अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी फोन नाम की एप्लीकेशन को निकाल के लेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर अब आपको अपने मोबाइल फोन में फोन नाम की एप्लीकेशन को निकाल के लाना है, यानी कि डायलर पैड जिससे आप अपने मोबाइल फोन में कॉल लगाते हैं। तो ध्यान रहे यहाँ पर आपको ट्रू कॉलर नहीं निकालना है, आपको अपने मोबाइल फोन का ओरिजिनल फोन नाम का एप्लीकेशन निकालना है जिससे आप कॉल लगाते हैं। तो कहाँ गया मेरा फोन नाम का एप्लीकेशन? तो जैसे ही यहाँ पर मैं स्क्रॉल करूंगा, स्क्रॉल करते करते जैसे कि आप देख रहे हैं पेटीएम के साथ जब मेरा फोन नाम का एप्लीकेशन आ गया तो आपको फोन नाम के एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप फोन नाम के एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन दिख रहा होगा परमिशन, तो आपको परमिशन के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे आप परमिशन के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन होगा कॉल लॉग्स का, तो आपको कॉल लॉग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अलाउ होगा, पहले आपको डिनाई करना है। तो जैसे आप डिनाई करेंगे आपको डिनाई एनीवे कर देना है। तो डिनाई एनीवे करने के बाद आपको वापस से अलाउ कर देना है। तो जैसे आप अलाउ कर देंगे फिर आपको एक स्टेप बैक करेंगे तो ये आ गई फर्स्ट सेटिंग, फिर आपको वापस से और बैक करना है। तो जैसे ही बैक आएंगे फिर आपको परमिशन के साथ नीचे स्टोरेज एंड कैची के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन होंगे, क्लियर स्टोरेज का, क्लियर कैची का। तो आपको क्लियर कैची के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपको क्लियर स्टोरेज नहीं करना है, आपको एक स्टेप बैक करना है। तो जैसे ही एक स्टेप बैक करेंगे तो यहाँ पर आपको फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करके आपको ओके कर देना है। तो जैसे ही आप फोर स्टॉप को ओके कर देंगे तो, तो फोर स्टॉप को ओके करने से बेनिफिट होगा, जो भी आपकी कॉलिंग में छोटे मोटे ग्लिच आ रहे होंगे इनकमिंग और आउटगोइंग में, वो आपके सारे के सारे यहाँ पर सॉल्व होने वाले। तो ये आ गई दो सेटिंग। अब आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन को एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबूट कर देना है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा रिस्टार्ट या रिबूट करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। डेटा आपके मोबाइल फोन में तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन को फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होने वाला नहीं है। तो जैसे आप रिस्टार्ट करेंगे उसके बाद जब भी आप अपने मोबाइल फोन के डायलर पैड से किसी को भी कॉल लगाएंगे तो आपकी कॉल हंड्रेड परसेंट लग जाएगी, अब आपको वो एरर देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी जो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.